हेलो बाई हो वेलकम टो मैं यूटीब चैनल मैं एक्सपेरिमेंट से एससी आई होप आप सब ठीक होंगे अपनी प्रिप्लेशन अच्छे से कर रहे होंगे कि 29 में को एससी सीजल टीयर टू 2022 का अंस्वर की और रिजल्ट लाइव हो चुका है तो फटा फटा हम देखते हैं मेरा स्कोर कार्ड अगर आप लोगों ने भी अटेंट किया था सीजल टीयर टू तो आप लोग भी अपना स्कोर कार्ड जा के देख सकते हैं वेब साइट वे वही मैं करने जा रहा हूं आपको भी बता देता हूं कैसे होता है तो आपको सबसे पहले लोगिन करना है फिक्साना रिजल्ट और मार्क्स में आप यहां से भी जा सकते हैं और आप जाएं तो यहां से भी जा सकते हैं दोनों ही एक बात ठीक है तो हाँ इस पर हमने क्लिक क आप result देख सकते हैं CGL Tier 2 का final score card आ चुका है तो उससे पहले देख लें और download कर लें ये मेरा registration number ये exam अब submit करना है ओके पूरा CGL Tier मतब CGL 2022 full score card है ये इसमें आपको टाइप इंग computer tier 1 tier 2 row marks normalized mark सब मिल जाएगा ठीक है तो सबसे पहले में देखते हैं registration number ये मेरी details है category जनरल वगएरा वगएरा and mail वगएरा वगएरा ठीक है allocation details ये सब मेरा पोस्ट preference है और पोस्ट allocated none कोई भी पोस्ट मुझे नहीं मिलिये इस बार paper 1 मेरे normalized marks है 130.07602 और मेरा जो row marks था paper 1 में मतलब tier 1 में वो था 125 ठीक है अब हम tier 2 के marks देख लेते हैं tier 2 paper 2 marks details चार section है और एक computer है तो math में 80 out of 90 general intelligence में 73 out of 90 यहां पे poor performance है मैं मानता हूँ paper 1 section 1 row score 153 और math और reasoning में मतलब row marks बने है 153 पर normalization होने के बाद 159.6 हो गए मतलब almost 6.6 marks मेरे बढ़ गए है section 1 में जिसमें की math और reasoning होता है तो यहां साड़े 6 marks normalization में बढ़ गए है फिर आता है section 2 जिसमें English है English है 135 marks का और मेरे i है 101 general awareness जो की है 75 marks का मेरे i है 22 और section 2 का मेरा row score है 123 जो की section 1 से कम है obviously क्योंकि इसमें gk है I mean general awareness मेरी strong नहीं है तो यहां पर row marks है 123 यहां पर normalization में marks बढ़े हैं बढ़ ज्यादा नहीं बढ़े कितने बढ़े हैं देख लेते हैं 1.26 marks ठीक है पेपर 2 & 3 था economics statistics का वह मैं ने attempt किया नहीं मतलब उसके लिए मेरी cutoff clear हुई नहीं थी अब नीचे skill test हैं दो तो हम देख लेते हैं इनको भी computer knowledge module row score का तो computer में मेरा row score है 38 अच्छा score है काफी और normalized marks है 42 तो काफी अच्छा score है computer का दो बाइदेवे computer की cutoff रही है 24 marks तो उससे तो मतलब 16 18 marks जाता है फिर हम left side में writing taps test भी दे रखा है data entry speed test यहां पे सिर्फ mistakes बताई हैं 0.83 इसका जो detailed analysis है typing test का वो अभी आया नहीं है वो आने वाला है तो total marks में बता देता हूं total row marks मेरे बने है 276 and final normalized score मेरा है 283.9 something तो almost 284 marks मेरे आये है CGL tier 2 में लिस्ट में कोई नाम नहीं आपाया है मेरा कोई post नहीं मिली बट अगर कुछ मिलता भी तो बहुत ही you know low category मिलता तो next time तो अपीर कर नहीं है so wish me luck for that आपका score क्या रहा Caesar tier 2 में please comment down also यहां से आप इसको print कर सकते हैं for more videos like this do subscribe the channel also you can connect to me on my telegram thank you for watching the video